हाय गाइस, आप ये बेल देख रहे हैं। यह बेल एक औषधीय गुणों से भरपूर और पूर्ण रूप से स्वास्थ्य वर्धक यह औषधि है, जिसे हम giloy कहते हैं। और यह देखिए, मैं निकाल रहा हूँ ये giloy पेड़ से, और यह बहुत ही उत्तम कोटि की giloy है, क्योंकि इस giloy की प्राथमिकता यह है कि यह नीम पर चढ़ी हुई है। जो नीम पर चढ़ी हुई giloy होती है वो सर्वोत्तम मानी जाती है, पूरे विश्व में सबसे उत्तम मानी जाने वाली यह giloy जो नीम के पेड़ पर चढ़ी हुई है। देख रहे होंगे ये नीम का पेड़ है और इस पर एक giloy चढ़ी हुई है, इससे हमने निकाला है अभी, और बहुत ही अच्छा giloy है देखें, और बहुत बड़े पेड़ पर ये चढ़ी हुई है giloy. बहुत ही उत्तम शरीर के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये कारगर होती है giloy. इसे काट कर एक कट्टे में भर लिया है, देखिए कितना अच्छा है। और इसको हम कटिंग करके देखिए अभी काट रहे हैं। काटने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया हमने इसका। उसके बाद हम छिलका निकाल रहे हैं। अब ये छिलका निकालेंगे। इसमें हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद ये होती है giloy. ये इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करती है, खासकर ये डायबिटीज़ रोगों के लिए भी बहुत कारगर होती है। दिल की बीमारियों में समस्या में बहुत समाधान करती है और डेंगू से भी राहत दिलाती है। कब्ज की परेशानी अगर हो तो वो भी इसको प्रयोग में ला सकते हैं। अगर किसी के शरीर में खून की कमी है उसको दूर करती है। मधुमेह हो या हाई ब्लड प्रेशर या दिल की बीमारी, बीपी, इन सब में यह कारगर होती है। आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाती है। तो मैं इसको छील करके और देखिए साफ़ करके कैसे बना रहा हूँ, आप इसको देख करके और इसका जूस बना सकते हैं। तो यह इतनी अच्छी औषधीय तत्व है इसमें, और यह सब जगह पे प्राप्त हो जाती है। आमतौर पर गाँव में या अन्य क्षेत्रों में यह किसी पेड़ पर या किसी बेल की तरह यह चढ़ जाती है। दिल यह giloy जो है जूस बना सकते हैं, इसका पाउडर, इसका जड़, पत्ता, तना सब कुछ कारगर होता है, जिसका आप उपयोग अपने स्वास्थ्य की को सफल बनाने में और स्ट्रांग बनाने में शरीर को कर सकते हैं। Giloy कई पोषक तत्वों में पाए जाते हैं। इसमें आयरन, फास्फोरस, कैल्शियम, जिंक मौजूद होते हैं, जो हमारे शरीर और हमारी सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। देखिए हमने इसको साफ़ कर लिया है। अब इसको हम काट करके और इसको हम थोड़ा सा कूट
अदरक वाले में फूट जाएगा।
बड़ा वाला है छोटा?
लेते हैं। कूटने के बाद इसको हम पानी में रखेंगे और ये
हाँ ले आइए। उसी में कूटते हैं।
एक एक और खा।
जब बॉयल हो जाएगा, देखिए हमने दो कप पानी डाला है और ये बॉयल हो गया है। अब देखिए इसमें दो कप पानी हम डालेंगे और ये बॉयल होगा, और जब ये आधा पानी रह जाएगा तब इसको हम उपयोग करेंगे। अब ये देखिए बॉयल हो रहा है।
जी के बोले आओ।
अब बॉयल होकर के हमने इसको ठंडा कर लिया हल्का सा। अब इसको हम छान लेंगे। छानने के बाद फिर हम हल्का गुनगुना रहेगा तभी हम इसको पी सकते हैं आधा गिलास। ये।